हेलो स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ के मैथ्स के टेंथ चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है circles. आज के वीडियो में हम लोग circles का एनसीईआरटी का सेकंड और लास्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। आज का वीडियो आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वाले एक्सरसाइज से हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई एक क्वेश्चन जरूर आएगा, तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए फिर एक्सरसाइज को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, from a point Q the length of the tangent to a circle is 24 and the distance of Q from the center is 25, the radius of the circle is. कह रहा है बेसिकली एक हमारे पास सर्कल है, उसमें एक टेंजेंट है, ठीक है। तो पहले हम लोग एक सर्कल बनाएंगे। तो सपोज करिए ये रहा आपके पास एक सर्कल, इस सर्कल में सपोज करिए एक सेंटर है ओ। अब क्योंकि क्वेश्चन में बोला है टेंजेंट भी है Q पॉइंट से, तो मैं यहाँ पर एक पॉइंट Q सपोज कर ले रहा हूँ। इस पॉइंट Q से मुझे एक टेंजेंट बनाना है, तो इस तरह से मैं टेंजेंट बना दूंगा। टेंजेंट क्या होता है? जो सर्कल को बस टच करके जाए, ठीक। तो यहाँ पे वो टेंजेंट टच कर रहा है। इस पॉइंट को मैं P सपोज कर ले रहा हूँ, ठीक है। और जब मैं इस P पॉइंट को O से ज्वाइन करूँगा तो ये जो डिस्टेंस होगा वो रेडियस के इक्वल होगा, है ना। जब आप इस P पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन करेंगे तो जो डिस्टेंस मिलेगा वो रेडियस के इक्वल होगा। और पिछले वीडियो में ही मैंने बताया था जो रेडियस होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। रेडियस क्या होता है? टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, ये थ्योरम है, ठीक है। तो मतलब मैं यहाँ पे 90 डिग्री बना सकता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्वेश्चन में गिवन है लेंथ ऑफ टेंजेंट 24 है, इसका मतलब ये डिस्टेंस 24 है। उसी प्रकार मैं Q से O को ज्वाइन कर सकता हूँ। तो क्वेश्चन में क्या गिवन है? Distance of Q from the centre is 25, मतलब सेंटर से Q की दूरी 25 है, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है। तो यहाँ पे मैं 25 लिख दूंगा और हमें क्या फाइंड करना है? रेडियस। तो आप इस ट्रायंगल को ध्यान से देखिए, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं है। यहाँ पे 90 डिग्री है, ठीक है, यहाँ पे क्या है 90 डिग्री का एंगल है, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो यहाँ पे मैं पाइथागोरस थ्योरम लगा सकता हूँ। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर किसके इक्वल होता है? हाइपोटेनियस के स्क्वायर के। तो जो 90 डिग्री के सामने वाला साइड होता है वो हाइपोटेनियस कहलाता है, तो ये हाइपोटेनियस हो जाएगा।
ठीक है, अब इसको परपेंडिकुलर सपोज कर लीजिए और इसको बेस सपोज कर लीजिए। ठीक, तो परपेंडिकुलर की जगह हम लोग आर लिख देंगे, आर का स्क्वायर प्लस बेस के जगह 24 का स्क्वायर, हाइपोटेनियस के जगह 25 का स्क्वायर, तो ये जाएगा आर स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर क्या होता है, 576 होता है, 25 का स्क्वायर 625 होता है। 576 को राइट हैंड साइड लेके जाएंगे तो माइनस में चला आएगा, तो ये जाएगा 625 माइनस 576, तो माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 49 आएगा। ठीक है, तो ये जब स्क्वायर उधर जाएगा तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, रूट में। ठीक है, और रूट 49 की वैल्यू क्या होती है, 7 होती है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली बस फिगर बना के आपको पाइथागोरस थ्योरम लगाना था, वैल्यू पुट करके आर का वैल्यू ला देना था। ठीक है, तो समझ में आ गया है तो नोट कर लीजिए। अब हम लोग सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए सेकेंड क्वेश्चन है, इन फिगर 10.11, मतलब इस वाले फिगर में टीपी और TQ are two tangents to a circle with centre O, so that angle POQ is equal to 110, then angle PTQ is equal to, किस एंगल को पूछ रहा है क्वेश्चन में, PTQ को। PTQ कहाँ है, देखिए ये P, ये T और ये Q, मतलब इस वाले एंगल को फाइंड करना है हमें। किस वाले एंगल को हमें फाइंड करना है, इस वाले एंगल को हमें फाइंड करना है। इसको मैं x सपोज कर ले रहा हूँ। ठीक, तो हमें बेसिकली इस x की वैल्यू को निकालना है। अभी मैंने बताया ये जो टेंजेंट होता है, ये टेंजेंट है कि नहीं है, क्वेश्चन में बोला है TP और TQ टेंजेंट है, तो मतलब ये टेंजेंट है और ये क्या है, रेडियस है। ये टेंजेंट है और ये क्या है, रेडियस है। तो टेंजेंट जो होता है वो रेडियस के परपेंडिकुलर होता है, मतलब ये वाला एंगल 90 का होगा। अरे भाई टेंजेंट जो होता है वो रेडियस के परपेंडिकुलर होता है, तो ये वाला एंगल 90 होगा। सिमिलरली यहाँ पे भी ये भी टेंजेंट है, ये भी रेडियस है, तो रेडियस जो होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, ये एक क्वाड्रिलेटरल है, है कि नहीं है, चार साइड है, क्वाड्रिलेटरल है, तो मैं लिखूंगा इन क्वाड्रिलेटरल OPTQ, मतलब इस OPTQ वाले क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल का सम क्या होगा, बता सकते हैं आप? जब आप इन चारों एंगल को जोड़ेंगे तो किसके इक्वल आएगा, 360 के इक्वल आएगा, ये थ्योरम है। तो पहला एंगल 110 है, दूसरा एंगल 90 है, तीसरा एंगल x है, चौथा एंगल भी 90 है। तो चारों को जोड़ने पे क्या आना चाहिए, लिटरली 630 आना चाहिए, सॉरी 360 आना चाहिए। ठीक है, तो 110, 90 और 90 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 290 आएगा, plus x is equal to 360। तो 290 को उधर लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा, 360 माइनस 290, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, 70। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या हुआ, यूज़ हुआ है कि टेंजेंट परपेंडिकुलर होता है, तो ये एंगल 90, ये भी एंगल 90, इसको मैंने x सपोज कर लिया और ये 110 गिवन था, तो चारों एंगल का सम क्या होता है, 360 होता है, तो मैंने वही लिखा और यहाँ से x की वैल्यू बड़े आराम से आ गई, ठीक है। तो नोट कर लीजिए। अब हम लोग थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन है, if tangent P A P B from point P to a circle with centre O are inclined to each other at an angle of 80 degree, then angle P O A is equal to. तो यहाँ पे फिगर नहीं गिवन है, हमें फिगर बनाना पड़ेगा। पहले एक सर्कल बनाएंगे, ठीक है, ये रहा वो सर्कल। क्वेश्चन में बोला है ना दो टेंजेंट हैं, एक पी ए है और एक पी बी है, जो कि पी पॉइंट से निकल रहे हैं। दोनों ही टेंजेंट किस पॉइंट से निकल रहे हैं, पी पॉइंट से निकल रहे हैं। तो ये रहा पॉइंट पी, इससे हम लोग दो टेंजेंट बनाएंगे। तो ये रहा पहला टेंजेंट और ये रहा दूसरा टेंजेंट। तो ये दो टेंजेंट बन गए हैं। दोनों टेंजेंट सपोज करिए यहाँ पे और यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, तो ये पॉइंट ए होगा और ये पॉइंट बी होगा, क्योंकि टेंजेंट जो है वो पी ए और पी बी है। तो ये रहा पी ए वाला टेंजेंट, ये रहा पी बी वाला टेंजेंट, ठीक है। सर्कल का सेंटर ओ बोलने के लिए कह रहा है, तो हम लोग सर्कल का सेंटर ओ मान लेंगे। कह रहा है जो दोनों टेंजेंट हैं वो इंक्लाइंड हैं 80 डिग्री पर। दोनों टेंजेंट के बीच का एंगल कितना है, 80 डिग्री है, ऐसा क्वेश्चन में बोला है। तो ये एंगल क्या हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा 80, ठीक। अब आप सोचिए अगर मैं इस सेंटर से यहाँ पे ऐसे मिला दूँ तो ये रेडियस हो जाएगा, है ना। और रेडियस जो होता है, ये जो रेडियस है वो टेंजेंट के हमेशा परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ ये वाला एंगल 90 होगा, सही बात है। उसी प्रकार मैं इस वाले सेंटर से यहाँ पे इस तरह से ज्वाइन कर सकता हूँ, ठीक है। तो फिर से वही ये रेडियस हो गया जो कि टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, तो हम लोग यहाँ पे भी 90 डिग्री का एंगल बना सकते हैं। और हमें निकालना क्या है, पी ओ ए निकालना है, मतलब हमें पी ओ ए फाइंड करना है, ये वाला एंगल। तो हमें ये ज्वाइन करना पड़ेगा ना, ये इस तरह से, ठीक। तो ये बीच में मैं इस तरह से ज्वाइन कर दूंगा, ओके। तो आपने थ्योरम पढ़ा होगा कि अगर एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो दोनों के बीच में जो लाइन जाती है सेंटर के तरफ, वो एंगल को आधे आधे हिस्सों में बाइसेक्ट कर देती है। ये जो 80 वाला एंगल है वो 40 40 में डिवाइड हो जाएगा, ये थ्योरम है, ठीक है। यहाँ पे भी 40 हो जाएगा, यहाँ पे भी 40 हो जाएगा। कहना क्या चाहता हूँ मैं कि अगर एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो दोनों के बीच से एक ऐसी लाइन जो कि सेंटर से होके जाएगी, वो एंगल को आधे और आधे हिस्सों में बाइसेक्ट कर देगी। अगर एंगल 80 है तो वो 40 और 40 में डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो हमें निकालना क्या है, पी ओ ए निकालना है। पी ओ ए मतलब अभी मैंने बताया पी ओ ए मतलब इस वाले एंगल को निकालना है। ठीक, तो इस वाले एंगल को मैं एक्स सपोज कर ले रहा हूँ। तो आप देखिए इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल का नाम क्या है, पी ओ ए नाम है ट्रायंगल का। तो मैं लिखूंगा इन ट्रायंगल पी ओ ए। इस पी ओ ए वाले ट्रायंगल में ये एंगल 40 है, ये एंगल 90 है, ये एंगल एक्स है, तीनों एंगल का सम क्या होगा, 180 होगा। तो मैं लिख सकता हूँ 40 plus 90 plus x is equal to 180। किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम क्या होता है, 180 होता है। तो इस एंगल और इस एंगल और इस एंगल का सम 180 होगा, है ना। तो यहाँ से x की वैल्यू बड़े आराम से आ जाएगी, ये हो जाएगा 130 plus x is equal to 180। 130 को उधर भेज दीजिए तो 180 माइनस 130 हो जाएगा, माइनस करेंगे तो 50 आ जाएगा। ठीक, तो x की वैल्यू आ गई 50, मतलब ये एंगल कितना होगा, 50 डिग्री का होगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक, नोट करिए, आगे बढ़िए। अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या है, prove that the tangents drawn at the end of a diameter of a circle are parallel. बहुत इजी क्वेश्चन है, पहले एक सर्कल बनाएंगे। ठीक है, ये रहा हमारे पास एक सर्कल, इसमें मान लीजिए सेंटर यहाँ पे है, ये मान लीजिए सेंटर है, इस सेंटर से हमें एक डायमीटर ड्रॉ करना है। ठीक, मान लीजिए ये डायमीटर है। ठीक, क्वेश्चन में बोला है ना कि डायमीटर, ये डायमीटर बन गया। कह रहा है ये जो डायमीटर है ना उसके थ्रू हमें टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं। तो मान लीजिए ये टेंजेंट है, ठीक, और ये टेंजेंट है, ये दो टेंजेंट हैं जो कि डायमीटर के अलोंग हैं, ये दो टेंजेंट्स हैं। कह रहा है हमें ये प्रूफ करना है समहाउ कि ये वाला टेंजेंट इस वाले टेंजेंट के परपेंडिकुलर सॉरी पैरेलल होगा। कह रहा है क्वेश्चन में प्रूफ करिए ये वाला जो टेंजेंट है इस वाले टेंजेंट के पैरेलल होगा। तो आपने शायद क्लास नाइन्थ में एक थ्योरम पढ़ा होगा कि सपोज करिए ये लाइन और ये लाइन आपस में कुछ इस तरीके से हैं कि ये जो बीच का जो ट्रांसवर्सल लाइन है, ठीक है, उसमें ये वाला एंगल अगर इस वाले एंगल के इक्वल हो जाए, मतलब अगर ये एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाता है तो ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल हो जाती हैं। ये कन्वर्स है, याद रखिएगा, उल्टा है थ्योरम का। ठीक है, नोट करके आप ड्रॉ लिख सकते हैं।
कि अगर दो लाइन कुछ इस तरीके से हैं, उनके बीच में इस तरीके से एक लाइन अगर जा रही हो, ठीक है, और किसी तरह अगर आप ये प्रूफ कर दें कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल हैं, तो ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल होंगी। ठीक, ये थ्योरम का स्टेटमेंट है, मैं लिख दे रहा हूँ थ्योरम का statement. If alternate angles are equal, if alternate angles are equal equal then lines are parallel, then lines are parallel. शायद आपने ये पढ़ा होगा कि अगर दो लाइन पैरेलल होती हैं तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर होते हैं, ये भी सही है, लेकिन उसका उल्टा ये होता है कि अगर दो लाइन कुछ इस तरीके से हैं, उनके बीच में अगर इस तरीके से एक लाइन जा रही है और किसी तरह अगर आप ये दिखा दें कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, तो ये लाइन और ये लाइन आप पैरेलल प्रूफ कर सकते हैं डायरेक्ट। ठीक, तो यही वाला कॉन्सेप्ट हम लोग इस वाले फिगर में लगाने की कोशिश करेंगे। ठीक, थ्योरम क्या है कि अगर ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल हो जाए तो लाइंस पैरेलल हो जाती हैं। ठीक, तो इस चीज़ को नोट कर लीजिए क्योंकि मैं मिटाने जा रहा हूँ। अब ये मान लीजिए पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, यहाँ पे मैं पी मान ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्यू मान ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं सी मान ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं डी मान ले रहा हूँ। तो एक बात बताइए, ये रेडियस है कि नहीं है? ये रेडियस है ना सर्कल का, और ये टेंजेंट है, तो रेडियस तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो मैं लिखूंगा we know that, we know that Q C is perpendicular to O A, मतलब ये जो लाइन क्यू सी है जो कि एक टेंजेंट है वो इस ओ ए के परपेंडिकुलर होगी। ठीक, मतलब मैं कह सकता हूँ ये वाला एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा, बिल्कुल होगा। मैं लिख सकता हूँ implies O A C, angle O A C is equal to 90 degree, कह सकता हूँ कि नहीं, मतलब ओ ए सी ये 90 डिग्री होगा क्योंकि जो क्यू सी है वो इस वाले लाइन के परपेंडिकुलर है। मैं लिख पाऊंगा similarly, similarly P D is perpendicular to O B, मतलब ये भी तो रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो वही मैंने लिखा है पी डी, मतलब ये line P D O B के परपेंडिकुलर है, मतलब इस लाइन के परपेंडिकुलर है। मतलब मैं कह सकता हूँ ये एंगल 90 होगा, बिल्कुल कह सकता हूँ। तो मैं लिखूंगा implies angle O B P is equal to 90 degree. O B P मतलब कौन सा एंगल, ओ बी पी मतलब ये वाला एंगल, ठीक है, ओ बी पी ये एंगल 90 है। ठीक, तो आप देख सकते हैं मैं लिख दूंगा angle O A C is equals to angle O B P.
मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल है, सही बात है कि नहीं? और ये दो लाइंस कुछ इस तरीके से हैं कि बीच में एक ऐसी लाइन जा रही है जिसमें ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है। मतलब मैं कह सकता हूँ alternate angles are equal, alternate angles are equal. तो ऑल्टरनेट एंगल्स तभी इक्वल होते हैं जब ये वाली लाइन इस वाले लाइन के क्या हो, पैरेलल हो। तो मैं लिख पाऊंगा therefore Q C is parallel to P D. ठीक, तो हमें दिखाना था ये वाली जो लाइन है वो इस वाले लाइन के पैरेलल है, तो हमने दिखा दिया। कैसे दिखाया? ये डायमीटर था, ये दो टेंजेंट्स थे, ठीक है, तो ये तो रेडियस हुआ ना इतना सा पार्ट, तो रेडियस जो होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, मतलब ये वाला एंगल 90। सिमिलरली ये भी रेडियस है, ये भी टेंजेंट है, तो ये वाला एंगल 90, तो ये 90, ये भी 90, दोनों आपस में इक्वल हैं, तो अल्टरनेट एंगल इक्वल हो गए, अल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल, तो लाइन क्या हो जाएंगी, पैरेलल, मतलब ये वाली लाइन इसके पैरेलल हो जाएगी। हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, prove that the perpendicular at the point of contact to the tangent to a circle passes through the centre. कह रहा है प्रूफ करिए कि अगर आप टेंजेंट के परपेंडिकुलर कोई लाइन खींचते हैं सर्कल के अंदर तो वो सेंटर से पास होके जाएगा। नहीं समझ आया? फिगर बना के बताऊंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। सपोज करिए ये एक सर्कल है, ठीक, इसमें एक मान लीजिए ये एक टेंजेंट है, ठीक, तो कह रहा है अगर आप इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर कोई लाइन लेके जाएंगे, अगर आप इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर लाइन बनाएंगे, ये एंगल 90 होना चाहिए परपेंडिकुलर मतलब, तो ये जो लाइन है वो सेंटर से पास होके जाएगा सर्कल के, ठीक। इसे हमें प्रूफ करना है। कैसे प्रूफ करेंगे देखिएगा, थोड़ा सा टिपिकल प्रूफ है। इस पॉइंट पी को मैं कुछ सपोज कर लूँगा और मैं एक परपेंडिकुलर लाइन कंस्ट्रक्ट करूँगा। मान लीजिए ये परपेंडिकुलर लाइन है, ठीक। मैंने क्या किया, इस टेंजेंट के एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की। मान लीजिए ये लाइन सर्कल को इस ए पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। मैंने क्या मान लिया, क्वेश्चन में बोला था ना कि प्रूफ करिए ये जो परपेंडिकुलर लाइन है वो सेंटर से होके जाएगी, तो मैं मान ले रहा हूँ ये एंगल 90 है। मानना क्या है, मतलब क्वेश्चन में बोला है कि आपको एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है जो कि टेंजेंट के परपेंडिकुलर हो, तो मैंने ड्रॉ कर ली है एक ऐसी लाइन। लेकिन मैं सपोज ये करूँगा कि ये जो लाइन है वो सेंटर से नहीं जा रही है, सेंटर कहीं बगल में है। मान लीजिए ये रहा सेंटर। मैंने क्या मान लिया कि सेंटर जो है वो इस लाइन के ऊपर नहीं है, और हमें किसी तरह प्रूफ करना पड़ेगा ये जो मैंने माना है वो गलत है, ठीक है। यानी हम लोग कंट्राडिक्शन मेथड यूज़ करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको कंट्राडिक्शन मेथड पता होगा, ठीक है। तो मैंने क्या एज्यूम किया, मैं क्या एज्यूम कर रहा हूँ, assume P A be perpendicular to tangent and and does not does not pass through center, does not pass through center. मैंने क्या मान लिया कि टेंजेंट के परपेंडिकुलर एक ऐसी लाइन है जो कि सेंटर से पास नहीं हो रही है, यानी सेंटर कहीं और होगा, इस लाइन पे नहीं होगा सेंटर, मैंने ऐसा माना है, तो उसी बात को मैंने लिखा है। अब किसी तरह ये मैं प्रूफ करूंगा, ये जो मैंने माना है ना, ये जो मैंने सपोज किया है वो गलत सपोज किया है। और कैसे प्रूफ करूंगा, बहुत ईजी है, देखिएगा ध्यान से। आप ही देखिए, ये जो सेंटर है वो इस लाइन पे तो है नहीं, तो बताइए अगर मैं इस सेंटर से इस P पे ज्वाइन करूंगा, इस सेंटर से अगर मैं P को ज्वाइन करूंगा तो ये तो रेडियस कहलाएगा, क्योंकि सेंटर से सर्कल तक जाते हैं तो वो तो रेडियस कहलाता है, ठीक है। तो मैं लिखूंगा ज्वाइन, ज्वाइन OP। आपने क्या किया, इस O से इस P को ज्वाइन किया, ठीक है, तो OP जो हो जाएगा रेडियस के इक्वल, ठीक, OP क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा ना, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिए, ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो मैं लिखूंगा देन, इस पॉइंट को C सपोज करिए, इस पॉइंट को D, then angle C P O is equal to ninety degree. अरे भाई, ये अगर टेंजेंट है और ये अगर रेडियस है तो ये वाला एंगल 90 होना चाहिए, सही बात है। अगर ये टेंजेंट है और ये रेडियस है तो ये एंगल 90 होना चाहिए, क्योंकि रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे ये एंगल 90 है, जो कि मैंने लिखा भी है सी पी ओ, मतलब सी पी ओ, ठीक। और मैं इस बीच वाले एंगल को कुछ सपोज कर ले रहा हूँ एक्स, ठीक है। ये जो बीच में एंगल बन रहा है वो मान लिया मैंने एक्स है, ठीक। तो आप ही बताइए, ये एक स्ट्रेट लाइन है, यहाँ पे एक एंगल है, बीच में एक एंगल है और यहाँ पे एक एंगल है, तो तीनों एंगल का सम क्या होगा, 180 होगा। तो मैं लिखूंगा 90 plus x plus 90 is equal to 180, ऐसा मैं लिख सकता हूँ नहीं? अरे भाई, ये एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन में सारे एंगल का सम क्या होता है, 180 होता है। तो अगर इस एंगल, इस बीच वाले एंगल और इस वाले एंगल को जोड़ेंगे तो 180 आएगा। तो वही मैंने लिखा है। यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, 90 90 180 हो जाएगा। तो x plus 180 is equal to 180, 180 को उधर लेके जाएंगे तो x is equal to 180 minus 180 हो जाएगा, यानी x की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो आएगी।
मतलब ये जो बीच का एंगल है वो जीरो है। तो सोचिए एंगल जीरो आ गया, ये कैसे आ सकता है भाई? अगर ये वाली लाइन और ये वाली लाइन अलग है तो दोनों के बीच में एंगल जीरो कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता। तो मैं लिखूंगा which is contradiction, which is contradiction. सही बात है कि नहीं? ये तो गलत है भाई। अरे मैंने क्या माना था कि ये जो परपेंडिकुलर वाली लाइन है वो सेंटर से नहीं जा रही है, तो इन दोनों लाइन के बीच में एंगल तो बनना चाहिए ना, लेकिन एंगल तो जीरो आ रहा है, यानी कोई एंगल नहीं बन रहा है इस लाइन और इस लाइन के बीच में, जो कि गलत है, यानी कंट्राडिक्शन है। तो कंट्राडिक्शन क्यों आया? क्योंकि जो मैंने माना था वो गलत है। कंट्राडिक्शन क्यों आ रहा है? ऐसी ऊट पटांग बातें क्यों आ रही है? क्योंकि जो मैंने माना था वो गलत है। मैंने क्या माना था कि ये जो लाइन है वो सेंटर से पास नहीं कर रही है, तो सही क्या होगा? मैं लिखूंगा therefore P A passes through centre, through centre of the circle. Proof हो गया, बहुत इजी प्रूफ था, ठीक है। अब हम लोग सिक्स क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब देखिए सिक्स क्वेश्चन क्या है, the length of a tangent from a point A at a distance 5 centimetre from the centre of the circle is 4, find the radius of the circle. तो एक सर्कल बनाना पड़ेगा पहले। मान लीजिए ये सर्कल है, क्वेश्चन में बोला है the length of tangent from a point A at a distance 5 centimetre from the centre. मान लीजिए यहाँ पे एक सेंटर है, वो पॉइंट ए से एक टेंजेंट ड्रॉ करना है, तो मान लीजिए यहाँ से मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ किया। क्वेश्चन में बोला है जो लेंथ है टेंजेंट की from point A at a distance 5 centimetre from the centre of the circle, मतलब ये जो पॉइंट ए है वो सेंटर से फोर सॉरी फाइव सेंटीमीटर की दूरी पे है। क्वेश्चन में क्या बोला है, पॉइंट ए जो है वो 5 सेंटीमीटर की दूरी से पे है सेंटर से, मतलब ये सेंटर और इस पॉइंट ए के बीच की दूरी क्या है, 5 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ से यहाँ ज्वाइन कर दूंगा और ये हो जाएगा लिटरली 5 सेंटीमीटर, ठीक। तो हमें रेडियस को फाइंड करना है, तो आप जानते हैं ये ओ से अगर मैं इस पॉइंट को मिला दूं, मान लीजिए ये पॉइंट पी है, तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। थ्योरम है कि जो रेडियस होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, तो ये 90 हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है जो लेंथ है टेंजेंट का वो क्या है, 4 है, ठीक। तो मतलब ये वाली डिस्टेंस 4 हो जाएगी क्योंकि यही जो है वो लेंथ है टेंजेंट का। इसको मैं आर सपोज कर ले रहा हूँ।
ये आर है, इसी आर को निकालना है कि यही क्या है, रेडियस है ना सर्कल का, तो इसी आर को फाइंड करना है हमें। तो मैं पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, जिसमें हाइपोटेनियस फाइव होगा, ये परपेंडिकुलर और इसे बेस मान लेंगे, ठीक। तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल होता है परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के, हाइपोटेनियस मतलब फाइव, तो यहाँ फाइव का square plus sorry equal to perpendicular four है और इसे आप बेस समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर प्लस बेस मतलब आर का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, आर स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, सिक्सटीन को इधर भेजिए, ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, is equal to R square nine आएगा माइनस करने पे आर स्क्वायर, तो यहाँ से अंडर रूट नाइन हो जाएगा आर की वैल्यू, तो आर की वैल्यू क्या आएगी थ्री, ठीक है। तो आर की वैल्यू आ गई थ्री, यानी रेडियस क्या है, रेडियस है थ्री सेंटीमीटर, यही हमारा आंसर है। सेवेंथ क्वेश्चन है, two concentric circles are radius five centimetre three centimetre, मतलब दो कंसेंट्रिक circles हैं। तो मान लीजिए ये एक सर्कल है, ठीक है, इसको बड़ा बना देते हैं, और इसके अंदर एक और सर्कल है, ठीक, कुछ इस तरीके से। क्वेश्चन में बोला है हमें लेंथ ऑफ कॉर्ड फाइंड करना है जो कि बड़े वाले सर्कल में हो और जो कि टच करे छोटे वाले सर्कल को। तो आप देखिए मैं कुछ इस तरह से ड्रॉ करूँगा, ये वो कॉर्ड है, आप देख सकते हैं ये जो लाइन है वो बड़े वाले सर्कल के लिए कॉर्ड है और छोटे वाले सर्कल को बस टच करके निकल रहा है, ठीक। तो हमें इस कॉर्ड के लेंथ को फाइंड करना है, याद रहे। तो मान लीजिए ये सेंटर है सर्कल का, ठीक, एक का रेडियस फाइव है, एक का रेडियस थ्री है। तो मैं इस सेंटर से अगर यहाँ पे मिलाऊंगा तो ये बड़े वाले सर्कल का रेडियस हो जाएगा, जो कि ऑब्वियस सी बात है फाइव का होगा, है ना। ये बड़े वाले सर्कल का रेडियस है फाइव सेंटीमीटर, ठीक। और मैं अगर इस ओ से इस पॉइंट पे मिलाऊं, इस पॉइंट को मैं ए नाम दे रहा हूँ, इस पॉइंट को बी, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिए ये टेंजेंट है और ये रेडियस है छोटे वाले सर्कल के लिए, तो रेडियस तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, ठीक। तो पहली बात ये एक परपेंडिकुलर होगा और ये रेडियस है छोटे वाले सर्कल का, तो इसकी वैल्यू थ्री हो जाएगी। और हमें क्या निकालना है, ये पूरा का पूरा लेंथ निकालना है, ठीक। तो आप ध्यान से देखिए हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि आप एक सर्कल के अंदर एक कॉर्ड पर परपेंडिकुलर लाइन गिरा रहे हैं। ये कॉर्ड है, इस कॉर्ड के ऊपर एक परपेंडिकुलर लाइन गिराई जा रही है, तो कॉर्ड बाइसेक्ट हो जाता है, आपको पता है। मतलब अगर ये x है तो बगल वाला भी x होगा, किसी आप सर्कल के अंदर मान लीजिए आपके पास ये एक सर्कल है, ठीक है, इसमें मान लीजिए ये कॉर्ड है, तो अगर आप सेंटर से एक परपेंडिकुलर लाइन गिराएंगे तो कॉर्ड जो होता है वो आधे आधे हिस्सों में कट जाता है, मतलब जितना हिस्सा वो ये होगा उतना हिस्सा ये होगा। ये थ्योरम आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, ठीक। तो अब ध्यान से देखिए कि ये बड़ा वाला सर्कल है, ठीक, इस छोटे वाले सर्कल को भूल जाइए, बड़ा वाला सर्कल देखो, देखिए उसमें एक कॉर्ड है, इस कॉर्ड के ऊपर एक परपेंडिकुलर लाइन गिर रही है, तो ये जितना हिस्सा होगा उतना हिस्सा ये होगा, मतलब अगर इसको मैं एक्स मानूँ तो बगल वाला भी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग इस ट्रायंगल के अंदर पाइथागोरस थ्योरम लगा के एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम मैं लगा रहा हूँ, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल होगा perpendicular square plus base square के, ठीक। तो हाइपोटेनियस की वैल्यू फाइव है, परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री और ये एक्स जो है वो बेस है, ठीक। तो हाइपोटेनियस की वैल्यू फाइव है, फाइव का स्क्वायर, परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री, थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का square nine plus x square, nine को उधर भेजेंगे, twenty five minus nine is equal to x square, ठीक। तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन करने पर सिक्सटीन आएगा, is equal to x square, root sixteen हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, एक्स की वैल्यू फोर आ जाएगी, ठीक। तो मतलब ये लेंथ फोर है, ठीक, तो ये लेंथ भी क्या आ जाएगी, फोर हो जाएगी, ठीक। तो कॉर्ड कितने सेंटीमीटर का हो जाएगा, एट सेंटीमीटर का, सिंपल आंसर। एट्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, a quadrilateral A B C D is drawn to circumscribe a circle, prove that A B plus C D is equal to A D plus B C. कह रहा है अगर आपके पास ये एक क्वाड्रिलेटरल है जो कि एक सर्कल को इंस्क्राइब कर रहा है, मतलब अंदर अपने अंदर रख रहा है, तो हमें इस लाइन को प्रूफ करना होगा। तो एक बात बताइए, आपने शायद एक थ्योरम पढ़ा होगा, मैं आपको वो थ्योरम बता रहा हूँ। मान लीजिए ये एक सर्कल है, इस सर्कल पे आप दो टेंजेंट एक ही पॉइंट से ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए ये टेंजेंट है और ये भी टेंजेंट है, ठीक है, ये भी टेंजेंट है और ये भी टेंजेंट है, एक ही पॉइंट से। तो ये टेंजेंट और ये टेंजेंट आपस में इक्वल होता है, ये थ्योरम है, ठीक है। मतलब अगर एक ही पॉइंट से अगर दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो दोनों टेंजेंट आपस में इक्वल होंगे, ठीक। इस थ्योरम का मैं इस्तेमाल करूंगा। तो अब देखिए यहाँ से एक टेंजेंट यहाँ निकल रहा है, यहाँ से एक टेंजेंट यहाँ निकल रहा है, ठीक। मतलब ये और ये आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। तो मैं लिख सकता हूँ ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल है, मतलब डी आर इक्वल है डी एस के, है ना। ये जो डी आर है वो इस डी एस के इक्वल होगा, क्योंकि एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट निकले हैं भाई, और क्या। उसी तरीके से आप इस पॉइंट सी को देखिए, यहाँ से भी देखिए एक टेंजेंट ये, एक टेंजेंट ये, एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट, तो दोनों आपस में इक्वल होंगे। मतलब ये आर सी और ये सी क्यू आपस में इक्वल होंगे। तो मैं लिखूंगा आर सी बराबर सी क्यू। ओके, देखिएगा ये वाला इसके इक्वल था, ये वाला इसके इक्वल है, यानी आर सी आर सी बराबर सी क्यू, तो ये सी क्यू है, तो ये लाइन भी मैं लिख सकता हूँ। ओके, ठीक उसी प्रकार इस पॉइंट से भी दो टेंजेंट निकल रहे हैं। देखिए ध्यान से, इस पॉइंट से ये दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो दोनों टेंजेंट का लेंथ आपस में इक्वल होगा। ओके, तो मतलब ये वाली लाइन इस वाले लाइन के इक्वल होगी, यानी पी बी इक्वल होगा बी क्यू के। ठीक, पी बी इक्वल होगा बी क्यू के। ये वाली लेंथ क्या है, पी बी है, और ये वाली लेंथ बी क्यू है, तो पी बी इक्वल होगा बी क्यू के, P B equals to B Q. और ठीक कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दो टेंजेंट एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं, यहाँ पे भी एक टेंजेंट, यहाँ पे भी एक टेंजेंट, एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट जा रहे हैं। तो मैं कह सकता हूँ ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में इक्वल होगी, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। ठीक, तो मैं लिख सकता हूँ ए पी बराबर एस ए, है ना। मैं क्या लिख सकता हूँ, ये वाली लेंथ ए पी इस एस ए के बराबर होगी, तो ए पी बराबर एस ए। अब आपके पास चार इक्वेशन आए, इन चारों को जोड़ दीजिए, इन सबको क्या करिए, ऐड कर दीजिए। तो आप इसको, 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 इसको ऐड कर रहे हैं, ठीक, यानी आप ऐड कर रहे हैं D R plus R C plus P B plus A P, है ना। आपने D R, R C, P B, A P को ऐड किया है, बीच में इक्वल तो इक्वल ही रहेगा, तो बीच में इक्वल, और इधर साइड ये सारे आएंगे, ठीक, यानी D S plus C Q plus B Q plus S A, है ना, D S C Q B Q S A. मतलब आपने जैसे ही ये चार लाइनें लिखी, आपने इन चारों को आपस में ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद हमें ये मिला, ठीक। अब देखिएगा कुछ अरेंजमेंट्स मैं कर रहा हूँ। ये डी आर और आर सी को एक साथ रखिए, पी बी और ए पी को एक साथ रखिए, ठीक। तो मैं लिख रहा हूँ D R plus R C, हालांकि इधर तो एक ही साइड है, plus P B plus A P is equal to D S को आप एस ए के साथ रखिए, D S plus S A, ठीक है, मतलब इसको इसके पास रखना है तो D S plus S A, इन दोनों को आपस में, ठीक, मतलब इन दोनों को आपस में एक साथ लिखना है, C Q plus B Q, ठीक। तो ये D R plus R C, P B plus A P, S A D S और सी क्यू बी क्यू, ठीक। आप ध्यान से देखिए फिगर में डी आर और आर सी को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, डी आर ये है, आर सी ये है, दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, डी और सी, यानी डी सी आएगा, ये पूरा का पूरा लाइन। तो मतलब इन दोनों के जगह मैं डी सी लिख सकता हूँ, है ना।
ठीक, डी सी कहिए या फिर सी डी कहिए, एक ही बात है। सी डी लिख सकता हूँ मैं, ऐसा कह सकता हूँ। अरे भाई डी आर और आर सी है, ये डी आर और ये आर सी, दोनों को जब जोड़ेंगे तो ये बड़ी वाली लाइन मिलेगी जो कि है सी और डी, यानी सी डी। ठीक उसी प्रकार पहले बीच में प्लस लगा लीजिए, बीच में प्लस है, आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, मतलब पी बी और ए पी को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, पी बी मतलब ये वाली लाइन, ए पी मतलब ये वाली लाइन, तो जब आप इस वाली लाइन और इस वाली लाइन को जोड़ेंगे तो ए बी वाली लाइन आएगी, यानी बड़ी वाली लाइन आएगी ए बी, मतलब इसके जगह आप ए बी लिख सकते हैं, ये हो जाएगा A B is equal to. उसी तरह डी एस और एस ए है, तो ये रहा डी एस और ये रहा एस ए, दोनों को जोड़ेंगे तो ये ए और डी आ जाएगा, यानी ए डी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए डी, मतलब इसके जगह आप ए डी लिख सकते हैं। उसी तरह सी क्यू और बी क्यू, सी क्यू ये रहा, बी क्यू ये रहा, दोनों को जोड़ेंगे तो ये बड़ी वाली लाइन आएगी, यानी बी सी आएगी, ठीक, तो प्लस बी सी। तो आप देख सकते हैं जो प्रूफ में लाना था वो आ चुका है, A B C D, A B C D बीच में plus A D B C, A D B C, ठीक, तो हैंस प्रूफ्ड। तो कुछ करना नहीं था, कुछ भी नहीं करना था, आपको बस एक थ्योरम यूज़ करना है कि ये टेंजेंट और ये टेंजेंट आपस में इक्वल होते हैं, तो ये वाली लाइन इस लाइन के इक्वल है, मैंने वही लिखा, ये वाली लाइन इस वाले लाइन के इक्वल है तो मैंने वही लिखा, उसी तरह ये लाइन इस लाइन के इक्वल है और ये लाइन इस लाइन के इक्वल है। तो जैसे मैंने ये चार लाइन लिखी, चारों को ऐड किया, प्रूफ आ गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, इन फिगर 10.13, मतलब इस वाले फिगर में X Y X dash Y dash, मतलब ये लाइन और ये line are two parallel tangents, मतलब ये वाली लाइन इस वाले लाइन के पैरेलल है, to a circle with centre O and another tangent A B, एक और टेंजेंट है, ये रहा A B, with a point of contact at C intersecting X Y at A और X dash Y at B, proof that A O B is equal to ninety degree. हमें प्रूफ करना है ए ओ बी जो है वो ये 90 डिग्री होगा, ठीक, मतलब हमें प्रूफ करना है, मैं इस एंगल को एक्स मान ले रहा हूँ, हमें प्रूफ करना है ये जो एक्स की वैल्यू है वो 90 होगी, क्योंकि ए ओ बी मतलब ए ओ बी मतलब ये वाला एंगल 90 हमें प्रूफ करना है, तो यानी एक्स की वैल्यू हमें 90 प्रूफ करनी है। तो देखिए इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे, ठीक है, बहुत इजी है, कुछ भी नहीं करना है इसमें। आप एक बात बताइए, ये वाली लाइन टेंजेंट है और ये रेडियस है, तो मैं कह सकता हूँ टेंजेंट रेडियस के परपेंडिकुलर होता है, मतलब ये वाला एंगल 90 होगा। सिमिलरली ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, मतलब ये वाला एंगल भी 90 होगा। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब कुछ देर के लिए मैं इस ओ से इस सी को ज्वाइन कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अभी मैं मिटा दूंगा, ठीक है। मैंने कंस्ट्रक्शन किया है एक, कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन क्या किया है मैंने, ज्वाइन किया है ओ सी को, मतलब इस ओ से इस सी को मैंने क्या किया है, ज्वाइन किया है। तो आप ध्यान से देखिए, ये जो ओ है, ये जो सी है, ये एक रेडियस बन जाएगा, ये टेंजेंट है, रेडियस जो होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, ठीक। तो मैं कह सकता हूँ ये भी एंगल क्या होगा, 90 होगा, है ना। अब आप बस जस्ट इतने फिगर को देखिए, इतने से फिगर को, ठीक। इस पॉइंट ए से एक टेंजेंट ये जा रहा है, एक टेंजेंट ये जा रहा है, ओके। तो ये टेंजेंट इस टेंजेंट के इक्वल होगा, ठीक। वैसे मैं आपको एक थ्योरम बताना चाह रहा हूँ, पहले वो थ्योरम समझिए। मान लीजिए ये एक सर्कल है, ठीक। इस सर्कल में इस पॉइंट ए से यहाँ पे आपने अगर एक टेंजेंट बनाया, यहाँ से आपने एक टेंजेंट बनाया, ठीक, और सपोज कर लीजिए बीच में एक एंगल पड़ रहा है, सॉरी पॉइंट पड़ रहा है ओ, और आपने इस ओ को इस वाले पॉइंट से ज्वाइन कर दिया, ठीक। अगर इस तरह का सिनेरियो है तब जितना एंगल ये वाला होता है उतना ही एंगल ये वाला भी होता है, मतलब अगर ये वन है तो ये भी वन होगा, ओके। यही मैं बताना चाह रहा था आपको। मतलब अगर इस तरह से दो टेंजेंट हैं, बीच में जो लाइन जा रही है अगर वो सेंटर से पास हो रही है तो ये वाला एंगल ये वाला एंगल इक्वल होता है, ये टेंजेंट और ये टेंजेंट तो इक्वल होते ही हैं, साथ में एंगल भी इक्वल होते हैं, ओके। तो इस बात को आप नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो उसी तरह का केस इस वाले फिगर में भी तो हो रहा है। अब ध्यान से देखिए, इस पॉइंट ए से एक टेंजेंट इधर की तरफ है, एक टेंजेंट इधर की तरफ है, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ठीक। तो अगर मैं इस वाले एंगल को वन मानूं तो नीचे वाला भी एंगल वन हो जाएगा, सही बात है। तो मैं लिखूंगा इन क्वाड्रिलेटरल, या ऐसे लिखिए, डायरेक्ट लिखिए, angle O A P is equals to angle O A C मतलब ओ ए पी मतलब कौन सा एंगल, ओ ए पी मतलब ये वाला एंगल, ये इक्वल है ओ ए सी के, मतलब ओ ए सी मतलब इस वाले एंगल के, ठीक है। क्यों इक्वल है भाई, थ्योरम है, थ्योरम का स्टेटमेंट आप लोग बुक से देख के लिख लीजिएगा, मैं यहाँ पे सिंपली थ्योरम लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट बनाए जाते हैं तो ये जो एंगल्स होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं, ठीक। और सिमिलरली देखिए यहाँ पे भी वही केस आ रहा है, यहाँ पे एक पॉइंट बी है, यहाँ से एक टेंजेंट ऊपर एक टेंजेंट नीचे, और बीच में जो लाइन जा रही है वो सेंटर से होते हुए जा रही है, तो जितना ये वाला एंगल होगा उतना ये वाला होगा, है ना। तो मैं अगर इस वाले एंगल को टू सपोज करूँ तो नीचे वाला भी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक। ये वाला भी एंगल टू, ये वाला भी एंगल टू। सिमिलरली मैं इस बार लिख दूंगा angle O B C is equals to angle O B Q, ठीक। ओ बी क्यू मतलब ये वाला एंगल इक्वल होगा ओ बी सी यानी इस वाले एंगल के, ठीक, वही मैंने लिखा है। अब मैं इस बीच वाले लाइन को मिटा दूंगा, काम हो गया इसका। तो आपने देखा कैसे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है, क्योंकि ये टेंजेंट इस वाले टेंजेंट के इक्वल है, उसी तरह ये वाला टेंजेंट इस वाले टेंजेंट के इक्वल है, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। अब देखिए इन ट्रायंगल ए ओ बी में, कौन से ट्रायंगल में, ए ओ बी में, इस वाले ट्रायंगल में इस वन, इस एक्स और इस टू का सम क्या होगा, वन एटी होगा। तो मैं लिख रहा हूँ angle one plus angle two plus x is equal to one eighty, ऐसा मैं कह सकता हूँ। मतलब इस वाले एंगल, इस वाले एंगल, इस वाले एंगल का सम वन एटी होगा, क्योंकि ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम वन एटी होता है, ठीक। अच्छा एक बात बताइए, मैं इस एंगल को थ्री सपोज कर ले रहा हूँ, इस वाले एंगल को फोर, ठीक। इस ट्रायंगल में भी तीनों एंगल का सम वन एटी होगा, ठीक। मतलब नाइन्टी वाला ninety plus angle one plus angle three is equal to one eighty, ऐसा मैं कह सकता हूँ। मतलब इस वाले एंगल, इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम वन एटी होगा, ठीक है। तो मैं नाइन्टी और वन को उस साइड भेज रहा हूँ, तो ये हो जाएगा angle three is equal to one eighty minus ninety minus angle one. मैंने क्या किया है, इस नाइन्टी को उधर भेजा है तो माइनस नाइन्टी, इस एंगल वन को उधर भेजा है तो माइनस एंगल वन, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एंगल थ्री की वैल्यू नाइन्टी माइनस वन, ठीक है। मतलब ये वाला जो एंगल है अब ये इक्वल हो जाएगा नाइन्टी माइनस एंगल वन के, ठीक है। मतलब इस वाले एंगल की मैंने वैल्यू फाइंड कर ली है, ठीक, ये रही वैल्यू। उसी तरह इस एंगल फोर की भी वैल्यू निकाली जा सकती है। कैसे निकाल लेंगे, angle four plus angle two plus ninety is equal to one eighty.
अरे भाई इस वाले एंगल, इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम 180 होगा। तो एंगल फोर की वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग। एंगल फोर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इस टू और इस नाइन्टी को राइट हैंड साइड भेज देंगे तो 180 माइनस एंगल 90 माइनस एंगल टू, तो जाएगा एंगल फोर इज बराबर 90 माइनस एंगल टू। ठीक है, मतलब मैंने इस एंगल फोर की भी वैल्यू निकाल ली जो कि है 90 माइनस एंगल टू। ठीक, अब आप बहुत ध्यान से देखिएगा, ये एक एंगल है, ये एक एंगल है और ये एक एंगल है, तीनों एंगल का सम 180 होगा। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे किनारे 90 minus angle one plus x plus 90 minus angle two is equals to 180 लिख सकता हूँ नहीं, इस एंगल यानी 90 माइनस वन, इस एंगल यानी एक्स, इस एंगल यानी 90 माइनस टू, ये 180 के इक्वल होगा लीनियर पेयर के कॉन्सेप्ट से। ठीक है, तो ये 90 और ये 90 मिलके 180 हो गए, minus angle one plus x minus angle two is equal to 180। ये 180 से 180 कट जाएगा, माइनस वन और माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। अरे भाई ये माइनस वन ये माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस नहीं हो जाएगा। ठीक है, तो x बराबर क्या मिलेगा, angle one plus angle two. और अगर आपको ये वाला इक्वेशन याद है तो इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए, ये इक्वेशन क्या कह रहा है, मैं इस स्टेप और इस स्टेप को मिटा दे रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा बाद में। ठीक है, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिएगा। ठीक है, आपने क्या फाइंड किया कि x जो है वो वन प्लस टू के इक्वल है। ठीक है, और आप ध्यान से देखिए नीचे वन प्लस टू आ रहा है, मतलब वन प्लस टू की जगह आप क्या लिख सकते हैं, x लिख सकते हैं, और प्लस एक्स है is equal to one eighty. अरे आपको क्या मिला कि एंगल वन और एंगल टू का सम एक्स के इक्वल है, तो इस वन टू की जगह आपने एक्स लिख दिया, ये एक्स ऑलरेडी था, एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा is equal to one eighty. तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू से डिवाइड कर देंगे तो नाइन्टी आ जाएगी। यही प्रूफ करना था कि ये जो बीच वाला एंगल है वो नाइन्टी के इक्वल है। फिर से बता दे रहा हूँ मैंने क्या किया है, मैंने देखा एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाएगा, ये वन तो ये भी वन, उसी तरह ये टू तो ये भी टू। ठीक, फिर मैंने इस वाले एंगल की वैल्यू फाइंड की, इस वाले एंगल की वैल्यू फाइंड की, फिर तीनों एंगल का सम देख लिया, इस वाले एंगल, इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम 180 होगा, मैंने वही लिखा। ठीक, और याद रखिएगा इस एंगल, इस एंगल, इस एंगल का भी सम 180 होगा, तो मैंने यहाँ पे वो वाली लाइन लिखी थी। तो इन्हीं दो कॉन्सेप्ट से एक्स की वैल्यू आ गई 90, सिंपल। अब देखिए टेंथ क्वेश्चन क्या है, prove that the angle between two tangent drawn from an external point to a circle is supplementary to the angle subtended by the line segment joining the points of a contact at the center. क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन, मैं आपको हिंदी में समझा रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है मान लीजिए आपके पास एक सर्कल है, सपोज करिए ये आपके पास सर्कल है, आपके पास बाहर कोई एक पॉइंट है P, इस पॉइंट P से आपको दो टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं। मान लीजिए ये एक टेंजेंट है और ये एक टेंजेंट है। आपने दो टेंजेंट ड्रॉ किए, ठीक, और बीच में एक सर, सेंटर होगा ओ। तो आपको ये प्रूफ करना है, पहले मैं कुछ और भी ड्रॉ कर ले रहा हूँ। आप इस ओ को इस पॉइंट से मिला दीजिए, ठीक, फिर इस पॉइंट को इस ओ से मिला दीजिए। आपको ये प्रूफ करना है ये वाले एंगल और इस वाले एंगल का जो सम होगा वो सप्लीमेंट्री होगा, मतलब ये एंगल और ये एंगल आपस में सप्लीमेंट्री होंगे। दो एंगल सप्लीमेंट्री तब होते हैं जब दोनों का सम 180 के इक्वल होता है। तो मतलब किसी तरह आपको ये प्रूफ करना है कि इस एंगल और मतलब आपको किसी तरह ये प्रूफ करना है कि इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम 180 होगा, ठीक है। तो मैं इस एंगल को एक्स से सपोज कर ले रहा हूँ, इस एंगल को वाई। इतना इजी है कि मैं क्या बताऊँ। आपने देखा ना, ये टेंजेंट है और ये रेडियस है, तो ये 90 होना चाहिए, ठीक है। ये एंगल क्या होना चाहिए, लिटरली 90 होना चाहिए। इस पॉइंट को ए नाम दे रहा हूँ, इस पॉइंट को बी, ठीक है। ये भी रेडियस है, ये भी टेंजेंट है, तो ये एंगल भी 90 होना चाहिए, ठीक है। तो ये वाला एंगल भी 90 हो जाएगा। ओके, आपको प्रूफ क्या करना है, प्रूफ हमें ये करना है कि x प्लस वाई, इस y नाम दीजिए, इस एंगल को y, x प्लस वाई की वैल्यू 180 होगी, मतलब ये एंगल और ये एंगल सप्लीमेंट्री होंगे, यानी दोनों का सम 180 होगा। हमें ये प्रूफ करना था सप्लीमेंट्री का कॉन्सेप्ट, ठीक। तो एक बात बताइए, ये क्वाड्रिलेटरल है, ठीक, मैं लिखूंगा in quadrilateral, in quadrilateral A P B O, quadrilateral का मैंने नाम लिख दिया है। चारों एंगल का सम 360 के इक्वल होगा, तो x plus ninety plus y plus ninety is equal to three sixty, है ना। अरे ये x है, ये 90 है, ये 90 है, ये y है, तो चारों एंगल का सम 360 होगा। ओके, तो ये x और इस y को मैं पहले लिख रहा हूँ, x plus y plus ninety और 90 180 हो जाएंगे, is equal to three sixty. One eighty को उधर भेज देंगे तो x प्लस वाई बराबर three sixty minus one eighty, minus करेंगे तो x प्लस वाई की वैल्यू 180 आएगी, ठीक। कितना आसान है आप देख सकते हैं। हमें यही प्रूफ करना था, इस x और इस y का जो सम है वो 180 है। तो इस स्टेटमेंट को आपको फिगर में कन्वर्ट करने आना चाहिए, नहीं कर पाएंगे तो फिर जल्दी सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। जिसमें फिगर नहीं दिया रहता है वो थोड़े से टफ इसलिए हो जाते हैं क्योंकि बच्चों से फिगर ही नहीं बनता है। तो जब भी फिगर ना बन रहा हो तो आप क्वेश्चन को 2 से 3 बार जरूर पढ़ा करें, ठीक है। अब देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन है, prove that parallelogram circumscribing a circle is rhombus. मतलब आपको एक पैरेललोग्राम बनाना है जिसके अंदर एक सर्कल हो, तो हमें प्रूफ करना है कि वो जो पैरेललोग्राम होगा वो रोम्बस होगा, ठीक। तो पहले एक पैरेललोग्राम बना लेते हैं।
तो ये हमारे पास पैरेललोग्राम है, इसको नेमिंग कर दे रहा हूँ मैं, ए बी सी डी। इस पैरेललोग्राम के अंदर एक सर्कल बनाना है क्योंकि बोला है सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल। तो आप देख सकते हैं इस पैरेललोग्राम के अंदर एक सर्कल इंस्क्राइब है। हमें प्रूफ करना है कि ये जो पैरेललोग्राम है वो एक रोम्बस होगा। तो रोम्बस दिखाते कैसे हैं? रोम्बस प्रूफ करने का तरीका ये है कि चारों साइड इक्वल हैं, आपको ये दिखाना है चारों साइड इक्वल हैं। तो बहुत ही ईजी है, देखिएगा कैसे दिखाएंगे। आप नोटिस करिए, आ, मैं पहले इस पॉइंट को ए सपोज कर रहा हूँ, इस पॉइंट को बी सपोज कर रहा हूँ, इस नहीं नहीं ए बी तो आ चुका है ना, तो ए बी सपोज नहीं कर सकते हैं, P Q R S suppose कर रहे हैं। इस पॉइंट को पी सपोज कर रहा हूँ, इस पॉइंट को क्यू, इस पॉइंट को आर और इस पॉइंट को एस। ठीक, अब ध्यान से देखिए, इस वाले पॉइंट से दो टेंजेंट हैं, है ना, इस वाले पॉइंट से दो टेंजेंट हैं, तो दोनों टेंजेंट का लेंथ इक्वल होगा। मतलब अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, सही बात है। अरे भाई ये टेंजेंट और ये टेंजेंट आपस में इक्वल होंगे क्योंकि एक ही पॉइंट से निकले हैं। ठीक, तो मैं लिखूंगा डी पी बराबर डी एस बराबर एक्स, मतलब डी पी और डी एस आपस में बराबर हैं और मैंने मान लिया एक्स के बराबर है। ठीक, उसी प्रकार इस पॉइंट सी से भी देखिए दो टेंजेंट निकल रहे हैं, किस तरफ एक इस तरफ, इन दोनों की भी लंबाई इक्वल होगी। तो मैं मान ले रहा हूँ ये वाई है तो ये भी वाई होगा। अरे भाई ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल है, तो इसको अगर मैं वाई सपोज कर रहा हूँ तो ये भी वाई हो जाएगा। तो मैं लिखूँगा पी सी बराबर C Q is equal to Y. ठीक, मतलब ये पी सी और सी क्यू आपस में बराबर हैं और वो वाई के इक्वल होंगे। ठीक, अब देखिए ये पॉइंट बी जो है इससे भी दो टेंजेंट निकल रहे हैं, तो ये भी आपस में इक्वल होंगे। तो अगर मैं इस पॉइंट को जेड सपोज कर रहा हूँ तो ये भी जेड होगा। ठीक है, अरे भाई ये और ये आपस में इक्वल होंगे तो ये जेड तो ये भी जेड। ठीक है, यानी आर बी और बी क्यू आपस में इक्वल होंगे, तो मैं लिखूँगा आर बी बराबर बी क्यू, ठीक है, और बराबर जेड, ऐसा मैंने मान लिया है। ठीक, मतलब ये आर बी और बी क्यू आपस में बराबर हैं, वो जेड के इक्वल हैं, तो आर बी बराबर B Q is equal to Z. ठीक, लिखने भी तो आना चाहिए। अब उसी तरह ए पॉइंट से भी एक टेंजेंट ये ऊपर और एक टेंजेंट ये ऊपर निकल रहे हैं, तो दोनों टेंजेंट आपस में इक्वल होंगे। तो मैं लिख रहा हूँ ए आर बराबर ए एस। ठीक है, ए आर जो है वो ए एस के इक्वल है। ठीक, तो अगर मैं इसको टी मान रहा हूँ तो ये भी टी हो जाएगा, तो इज इक्वल टू मैं टी लिख दे रहा हूँ। ठीक, और याद रखिएगा ये जो बड़ा वाला था, ये बड़ा वाला जो फिगर था, ये एक पैरेललोग्राम था। तो मैं लिखूंगा since, since A B C D is a parallelogram, अगर ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है तो आप पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी जानते हैं कि ये वाली साइड इस वाले साइड के इक्वल होती है। तो मैं लिखूँगा डी सी बराबर ए बी, ठीक, और उसी प्रकार ये वाली साइड इस वाले साइड के इक्वल होती है, यानी ए डी और बी सी भी आपस में इक्वल होंगे, तो ए डी बराबर बी सी। अब डी सी को ध्यान दें, डी सी जो है वो एक्स और वाई से मिलके बना है, तो मैं डी सी की जगह लिख सकता हूँ x plus y is equal to A B को आप ध्यान दें तो वो टी और जेड से मिलके बना है, तो मैं ए बी के जगह टी प्लस जेड लिख सकता हूँ। ए डी को ध्यान से देखिए, ए डी जो है वो टी और एक्स से मिलके बना है, तो मैं ए डी को टी प्लस एक्स लिख सकता हूँ is equal to B C को ध्यान से देखिए, बी सी वाई और जेड से मिलके बना है, तो मैं यहाँ पे वाई प्लस जेड लिख सकता हूँ। अब एक काम करिए, इस टी को उधर लेके जाइए, इस वाई को उधर लेके आइए, तो एक्स पहले से ही है, वाई इधर आएगा तो माइनस वाई हो जाएगा is equal to Z पहले से ही है, ये टी उधर जाएगा तो माइनस टी हो जाएगा। तो आपके पास एक बार एक्स प्लस वाई है is equal to T plus Z, एक बार एक्स माइनस वाई है is equal to Z minus T, ठीक। जैसे ये टी प्लस जेड है ना, आप इसे जेड प्लस टी लिख दीजिए, क्या लिख दीजिए, जेड प्लस टी, ठीक है, डिवाइडेड बाई, सॉरी डिवाइडेड नहीं करना है। देखिए क्या हुआ है, एक्स प्लस वाई, ये टी प्लस जेड था तो मैंने जेड प्लस टी लिख दिया, एक्स माइनस वाई किसके इक्वल आया था, जेड माइनस टी के, तो x minus y is equal to z minus t मैंने लिख दिया है। अब इन दोनों को ऐड कर देंगे, ऐड कर देंगे तो एक्स और एक्स मिलके टू एक्स हो जाएगा, ये वाई से वाई कट जाएगा, टी से टी कट जाएगा, और ये जेड प्लस जेड मिलके टू जेड हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा तो एक्स बराबर हमें जेड मिलेगा, ठीक। तो आप ही सोचिए, अब मैं इस जेड के जगह यहाँ पे क्या लिख पाऊँगा, एक्स लिख पाऊँगा। अरे भाई यहाँ पे क्या था, जेड था ना, तो अब मैं एक्स लिख पाऊँगा, ठीक। तो एक बात बताइए, अगर ये वाली लाइन इस वाले लाइन के इक्वल है तो ये भी तो एक्स होना चाहिए, ठीक। यानी यहाँ पे भी मैं जेड की जगह एक्स लिख पाऊँगा, ठीक। उसी प्रकार जैसे x की वैल्यू z आई थी, तो मैं अगर यहाँ पे इस x के जगह z रख दूँ तो z माइनस वाई बराबर z माइनस टी हो जाएगा, ये z से ये z कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा माइनस वाई बराबर माइनस टी, माइनस से माइनस कट जाएगा तो y बराबर मुझे टी मिलेगा, है ना। अरे भाई मैंने क्या किया, जैसे मुझे x बराबर z मिला, इस x के जगह मैंने z रखा, देखा मैंने ये z और ये z एक जैसे हैं तो कट हो जाएंगे, तो माइनस वाई और माइनस टी बचेगा, तो माइनस से माइनस कैंसिल, y बराबर टी। मतलब आप इस टी के जगह आप y लिख सकते हैं।
और इस टी के जगह भी आप वाई लिख सकते हैं। ठीक, अब एक चीज़ नोटिस करिए, ये वाली साइड एक्स और वाई है, ये वाली साइड भी देखिए एक्स और वाई है, ये वाली भी साइड देखिए एक्स और वाई है, और ये वाली साइड भी क्या है, एक्स और वाई है। मतलब सारे के सारे साइड एक्स और वाई आ रहे हैं, यानी एक्स प्लस वाई आ रहे हैं। ठीक है, तो मैं लिख सकता हूँ ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी प्लस बराबर डी डी ए। ठीक, मतलब A B B C C D D A, ये सब के सब बराबर हैं आपस में, क्योंकि सब वाई और एक्स हैं। ठीक, सब वाई और एक्स हैं, यानी एक्स प्लस वाई हैं। तो अगर सारे के सारे साइड बराबर हैं तो मैं लिखूंगा A B C D is a rhombus. अब देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या है, a triangle A B C is drawn to circumscribe a circle of radius 4 centimeter such that the segments BDDC into which BC is divided by the point of contact DR of length 8 centimeter and 6 centimeter respectively. Find the sides AB and AC. आपको इस वाले साइड को फाइंड करना है और इस वाले साइड को फाइंड करना है। तो एक काम करेंगे हम लोग, हमें गिवन क्या है, रेडियस 4 गिवन है। तो आप ध्यान से देखिए ये क्या है, रेडियस ही तो है, तो इसके जगह मैं 4 लिख सकता हूँ, 4 आ जाएगा। सिमिलरली अगर मैं यहाँ से यहाँ ज्वाइन करूँ, पहली बात तो ये 90 होगा, ठीक है, क्योंकि रेडियस जो होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। यहाँ पे भी रेडियस जो है टेंजेंट के परपेंडिकुलर होगा, तो यहाँ पे भी 90 ही होगा एंगल। मैं सिमिलरली यहाँ पे इस तरह से ज्वाइन कर दूँगा तो ये भी 90 हो जाएगा, रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। और आप देखिए ये जो पॉइंट बी है इससे दो टेंजेंट निकल रहे हैं, एक टेंजेंट इधर एक टेंजेंट इधर। ठीक, तो ऐसा मैं कह सकता हूँ ये भी 8 होगा, है ना। अरे भाई ये 8 है तो ये भी 8 होगा। ठीक है, इस पॉइंट को कुछ सपोज करना पड़ेगा, इसको एम मान ले रहे हैं, इसको एन मान ले रहे हैं। ठीक है, उसी प्रकार अगर ये 6 है तो ये भी 6 होगा, तो मैं इसको यहाँ पे 6 सपोज कर ले रहा हूँ। ठीक है, ये भी तो क्या होगा, 6 ही होगा ना। और हमें अगर इस पूरे वाले साइड को फाइंड करना है तो मुझे सबसे पहले इस लेंथ को निकालना पड़ेगा। तो इस लेंथ को मैं x मान ले रहा हूँ, तो ये वाला भी x हो जाएगा, है ना। अगर ये x है तो ये भी क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। ठीक, तो अब ध्यान से नोटिस करिए, अब आपको ये साइड मिल चुकी है जो कि है x प्लस सिक्स, ये साइड मिल चुकी है जो कि है x प्लस एट, ये साइड मिल चुकी है जो कि है 6 और 8 यानी 14। ठीक, तो ऐसा मैं कह सकता हूँ आप इस बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं। ठीक, तो मैं लिख रहा हूँ Area of triangle A B C आप हिरोन्स फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, जो कि होता है under root S S minus A S minus B S minus C ठीक है, अगर आपको याद है तो एस जो होता था वो सेमी पैरामीटर एस किसके इक्वल होता था? A plus B plus C divided by two के। तो ए बी सी क्या होते थे? ये ए होता था, ये बी होता था, ये सी होता था, है ना? तो मैं कह सकता हूँ ए की जो वैल्यू है वो है x प्लस सिक्स। अरे भाई यही पूरा का पूरा ए है ना, तो ये x और सिक्स यानी x प्लस सिक्स है, ठीक है, बीच में प्लस b की वैल्यू क्या है, b मतलब ये x और एट यानी x प्लस एट, ठीक है, x plus eight plus C, C मतलब ये पूरा का पूरा जो कि है एट और सिक्स यानी फोर्टीन, तो plus fourteen divided by two. तो यहाँ से s की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए x और x क्या हो जाएंगे, two x plus six eight और फोर्टीन ट्वेंटी एट हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो टू पर से कॉमन आ रहा है तो x प्लस फोर्टीन बचेगा डिवाइडेड बाई टू। अरे भाई इस टू एक्स और ट्वेंटी एट में टू कॉमन है ना, तो टू एक्स से टू हटाएंगे तो एक्स बचेगा, ट्वेंटी एट से टू हटाएंगे तो फोर्टीन बचेगा, ठीक। ये टू से टू गया तो हमें s की वैल्यू क्या मिली, x प्लस फोर्टीन, ठीक। तब हम लोग एरिया निकालेंगे, area is equal to under root, बड़ा सा अंडर रूट, इस s के जगह क्या लिखेंगे, x प्लस फोर्टीन, ठीक। फिर इस s के जगह क्या लिखेंगे, x प्लस फोर्टीन माइनस इस a के जगह क्या लिखेंगे, a मतलब ये पूरा का पूरा यानी x प्लस सिक्स, ठीक। तो माइनस है तो आगे ब्रैकेट लगा के x प्लस सिक्स लिखेंगे, ठीक है। जगह कम पड़ रही है तो मैं अगले पेज पे जाऊंगा, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। आपको मैं बता दे रहा हूँ s की वैल्यू क्या आई थी, x प्लस फोर्टीन आई थी, a की जो वैल्यू थी वो x प्लस सिक्स थी, b की वैल्यू क्या थी, x प्लस एट थी, और c की वैल्यू फोर्टीन थी, है ना। अगर आपने फिगर बनाया है तो आप देख सकते हैं ये सब वैल्यूज़ हैं, ठीक। तो यहाँ पे मैं पुट करूँगा अंडर रूट एस के जगह x प्लस फोर्टीन, ठीक, s माइनस ए यानी s की value x plus fourteen minus a मतलब x प्लस सिक्स यानी ब्रैकेट में x प्लस सिक्स लिखेंगे, ठीक है। फिर s माइनस बी है यानी s मतलब x plus fourteen minus b मतलब b मतलब x प्लस एट ब्रैकेट में लिखेंगे। फिर s मतलब x plus fourteen minus c मतलब भी फोर्टीन, ठीक। ये किसके इक्वल हो जाएगा, under root x plus fourteen एक्स प्लस फोर्टीन, ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस एक्स माइनस सिक्स हो जाएगा, x plus fourteen minus x minus eight हो जाएगा, फिर ये फोर्टीन से फोर्टीन कट जाएगा तो बचेगा सिर्फ और सिर्फ एक्स, ठीक है। तो जाएगा under root x plus fourteen, ये एक्स से एक्स कट जाएगा, फोर्टीन में से सिक्स घटाएंगे एट बचेगा, फिर यहाँ भी एक्स से एक्स कट जाएगा, फोर्टीन में से एट घटाएंगे तो सिक्स बचेगा इंटू एक्स, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि एरिया आएगा under root forty eight x bracket में एक्स प्लस फोर्टीन, ये एरिया आएगा, ठीक। अब वापस फर्स्ट पेज पे चलते हैं। मैंने इस बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया निकाला है हिरॉन फॉर्मूला यूज़ करके, ठीक है। अब देखिएगा मैं क्या करने जा रहा हूँ। मैं इस सी को इस ओ से ज्वाइन करूँगा, इस बी को मैं इस ओ से ज्वाइन करूँगा, इस ए को मैं ओ से ज्वाइन करूँगा। आप बहुत ध्यान से देखिए, अब ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है वो तीन ट्रायंगल में कन्वर्ट हो गया है। एक ट्रायंगल ये है, है ना, एक ट्रायंगल ये है, एक ट्रायंगल ये है। इस तीन ट्रायंगल में हमारा ट्रायंगल कन्वर्ट हो गया है। इन तीनों का अलग-अलग मैं एरिया निकाल सकता हूँ क्या? इसको मैं ट्रायंगल वन नाम दे रहा हूँ, इसको ट्रायंगल टू और इसको ट्रायंगल थ्री। तो मैं एरिया ऑफ ट्रायंगल वन निकाल रहा हूँ। एरिया ऑफ ट्रायंगल वन क्या निकालेंगे, half into base into height, ठीक है। तो हाफ, आप देख सकते हैं इस वाले ट्रायंगल में ये हाइट है और ये बेस है, ये हाइट है, ये बेस है, तो हाइट फोर है, बेस फोर्टीन है, ठीक। तो जाएगा हाफ इंटू बेस का मतलब फोर्टीन और हाइट का मतलब फोर, ठीक है। तो यह जाएगा area triangle one is equal to two seven ज़ा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है। इस वाले ट्रायंगल का एरिया ट्वेंटी एट आ गया। उसी तरह मैं इस वाले ट्रायंगल का भी एरिया निकाल सकता हूँ, ठीक, सेम कॉन्सेप्ट। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल टू, तो हाफ इंटू बेस क्या है इसके लिए, ये बेस है यानी एक्स प्लस एट बेस है, तो कहूँगा half into x plus eight multiply by height. Height क्या है भाई, यही ना हाइट है जो कि रेडियस के इक्वल है, तो ये तो फोर होगा, सिमिलरली ये भी फोर होगा, तो हाइट यही तो हाइट होगा इस वाले ट्रायंगल के लिए, तो हाइट फोर है, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे इंटू फोर, तो ये टू से ये टू बार में कट जाएगा, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल टू क्या जाएगा, टू ब्रैकेट में एक्स प्लस एट, ठीक है। थोड़ा सा छोटा लिख रहा हूँ, मैनेज कर लीजिएगा, जगह कम है। उसी तरह एरिया ऑफ ट्रायंगल थ्री वो भी कैसे आएगा, half into base into height से आएगा, ठीक है। पूरा फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ।
आप जान रहे हैं ये बेस है, यानी x प्लस सिक्स बेस है, तो half into x plus six, और हाइट क्या है, फोर है, तो ये टू से टू बार में कट जाएगा, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल थ्री आएगा two x plus six bracket के अंदर। तो मैं लिख सकता हूँ एरिया ऑफ ट्रायंगल वन आया था twenty eight, area of triangle two आया था टू ब्रैकेट में x plus eight, area of triangle three आया था टू ब्रैकेट में एक्स प्लस सिक्स। ठीक है, मतलब मैंने इन तीनों ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया था। अगर तीनों ट्रायंगल के एरिया को जोड़ूं मैं, मतलब इस थर्ड वाले, सेकंड वाले और फर्स्ट वाले ट्रायंगल के एरिया को जोड़ूं, तो वो बड़े वाले ट्रायंगल के एरिया के इक्वल ही तो आने चाहिए, है ना। मतलब इन तीनों को मैं अगर जोड़ूं तो ये इस वाले एरिया के इक्वल आने चाहिए। ठीक है, तीनों को जोड़ने पर क्या आएगा भाई, तीनों को जोड़िए और इस एरिया की जगह लिख दीजिए twenty eight plus two bracket में एक्स प्लस एट, फिर प्लस टू ब्रैकेट में एक्स प्लस सिक्स, और इधर चल रहा था root forty eight x x plus fourteen. ठीक है, मैंने देखा इन तीनों को जोड़ा जाए तो वो तो इसी एरिया के इक्वल होगा, तो इस एरिया की जगह मैंने ये लिख दिया तीनों का सम। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। ट्वेंटी एट इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या जाएगा, two x plus sixteen, two x plus twelve, है ना, और इधर चलेगा root forty eight x x plus fourteen. ठीक, तो ट्वेंटी एट सिक्सटीन और ट्वेल्व कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स आएगा, plus two x two x four x आएगा, is equal to under root forty eight x और एक्स प्लस फोर्टीन। अब किसी तरह हमें अगर x को निकालना है तो इस इक्वेशन को सॉल्व करना होगा, अगले पेज पे करेंगे, जगह कम है। तो हमें मिला था fifty six plus four x is equal to root के अंदर forty eight x x plus fourteen, यही हमें मिला था। दोनों साइड स्क्वायर कर दें तो ये fifty six plus four x का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ से रूट हट जाएगा, forty eight x x plus fourteen बचेगा। Fifty six plus four x का स्क्वायर क्या होगा, कैसे निकालेंगे, तो इसका ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकाल लीजिएगा आप लोग। फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर आएगा प्लस फोर एक्स का स्क्वायर आएगा plus two multiply by fifty six multiply by four x, और इधर फोर्टी एट एक्स को अगर एक्स में करेंगे तो फोर्टी एट एक्स स्क्वायर आएगा, फोर्टी एट एक्स को अगर फोर्टीन में करेंगे तो forty eight multiply by fourteen into x आएगा। फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर क्या होता है, थ्री वन थ्री सिक्स, फोर एक्स का स्क्वायर सिक्सटीन एक्स स्क्वायर होगा, प्लस फिफ्टी सिक्स को जब फोर और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर फोर एट साथ में एक्स आएगा। फिर यहाँ पे forty eight x square plus forty eight को फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स सेवेंटी टू एक्स, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे ना, इन तीनों टर्म्स को इस साइड लेके आएंगे, तो इधर जीरो बचेगा is equal to forty eight x square, ये सिक्सटीन एक्स स्क्वायर उधर जाएगा तो माइनस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, plus six seventy two x, ये फोर फोर एट एक्स उधर जाएगा तो minus four four eight x हो जाएगा, ये थ्री वन थ्री सिक्स उधर जाएगा तो minus three one three six हो जाएगा। तो zero is equal to forty six में से, सॉरी फोर्टी एट में से सिक्सटीन घटाएंगे तो थर्टी टू आएगा, थर्टी टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। सिक्स सेवेंटी टू में से फोर फोर एट घटाएंगे तो टू ट्वेंटी फोर आएगा, x minus three one three six. तो एक्चुअली क्या है ना, ये थर्टी टू जो है ना वो टू टू फोर और थ्री वन थ्री सिक्स को डिवाइड कर देगा नाइन्टी एट और सेवन टाइम्स में, ठीक है। तो मैं थर्टी टू कॉमन ले लूँगा, थर्टी टू कॉमन हो जाएगा तो मिलेगा हमें x square plus two twenty four में थर्टी टू हटाएंगे तो सेवन बचेगा, तो यहाँ जाएगा seven x minus three one three six में थर्टी टू हटाएंगे तो नाइन्टी एट बचेगा, ठीक, is equal to zero. Thirty two नीचे आएगा, ऐसे थर्टी टू आ जाएगा, फिर यहाँ से ये थर्टी टू हट जाएगा, जीरो बाई थर्टी टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, zero is equal to x square plus seven x minus ninety eight. तो आपके पास फाइनली एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप सीधा चार मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं या फिर फैक्टराइज करके। फैक्टराइज करेंगे तो आएगा x, x plus fourteen x minus seven. जब आप इस चीज़ को फैक्टराइज करेंगे तो ये आएगा। आप बिना फैक्टराइजेशन के भी कर सकते हैं, लेकिन मैं फैक्टराइजेशन सिखाऊंगा नहीं, ठीक है। सीधा चार मेथड लगा लीजिएगा, नहीं आएगा तो। तो आप जानते हैं एक बार एक्स प्लस फोर्टीन जीरो के इक्वल होता है और एक बार एक्स माइनस सेवन जीरो के इक्वल होता है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू माइनस फोर्टीन आएगी जो कि पॉसिबल नहीं है, और यहाँ से एक्स की वैल्यू सेवन आएगी। माइनस फोर्टीन कैसा हो सकता है भाई, साइड नेगेटिव नहीं हो सकता है। तो एक्स की वैल्यू मुझे मिली सेवन, मतलब यहाँ पे मैं इस एक्स की जगह और इस एक्स की जगह सेवन और सेवन लिख सकता हूँ, ठीक। तो अब ए बी की लेंथ आप बता सकते हैं, ए बी मतलब ये वाला, तो ये हो जाएगा एट और सेवन यानी फिफ्टीन, ठीक, क्या हो जाएगा फिफ्टीन, और इसकी भी लेंथ बता सकते हैं, ये थर्टीन हो जाएगा, यानी ए सी की वैल्यू आ जाएगी थर्टीन। दोनों साइड निकल चुके हैं। कॉन्सेप्ट क्या था ये और ये निकालने के पीछे? कॉन्सेप्ट ये था, आपने ये एट देखा तो ये भी एट हो जाएगा, ये सिक्स था तो ये भी सिक्स, इसको एक्स और इसको एक्स माना था, ठीक है। फिर आपने बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया एक बार हिरोन्स फॉर्मूले से निकाला और एक बार आपने इस तरीके से निकाला, ऐसे ऐसे ज्वाइन करके, ठीक, तीनों ट्रायंगल का एरिया निकाल के जोड़ के निकाला, फिर दोनों को इक्वेट कर दिया। तो यही तो काम करना है, तीनों ट्रायंगल का एरिया निकालना है, फिर एक बार बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया निकालना है, दोनों को इक्वल कर देना है ताकि आपको x की वैल्यू सेवन मिल सके। ठीक, नोट करिए, आगे बढ़िए। अब देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन थर्टींथ क्वेश्चन है, prove that opposite sides of a quadrilateral circumscribing a circle subtend supplementary angle at the centre of the circle. इसका मतलब क्या है मैं अभी आपको समझाऊंगा। पहले हम लोग एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करेंगे। सपोज करिए ये एक क्वाड्रिलेटरल है, लेकिन उससे पहले एक आप सर्कल ड्रॉ कर लीजिए। ठीक है, मान लीजिए एक सर्कल है, ठीक है, और इसमें इसके बाहर आपको एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करना है। तो ध्यान से देखिए, हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है जो कि एक सर्कल को क्या कर रहा है, सरकमस्क्राइब कर रहा है। ठीक है, मैं इस क्वाड्रिलेटरल का नाम लिख दे रहा हूँ A B C D, centre O मान लीजिए। ठीक, कह रहा है क्वेश्चन में ना अपोजिट साइड, मतलब ये वाली साइड और ये वाले साइड सेंटर पे एंगल बनाएंगे इस तरीके से। कह रहा है प्रूफ करिए सप्लीमेंट्री होंगे। ठीक है, एंगल किस तरह से बनाएंगे देखिएगा, एक इस तरीके से, एक इस तरीके से, अपोजिट साइड इस तरह से एंगल बनाएंगे। ठीक है, तो आपको क्लियरली दिख रहा है ये एक एंगल बन रहा है, है ना। उसी तरह मैं अगर इस वाले चीज़ को इस तरीके से जोड़ दूं तो आपको दिख रहा है ये एंगल और ये एंगल बन रहा है। हमें दिखाना है इसका सम और इसका सम 180 के इक्वल होगा, क्योंकि हमें सप्लीमेंट्री दिखाना है। ठीक है, तो कैसे दिखाएं, बहुत इजी है, बहुत इजी। ठीक है, मैं इस सेंटर से एक लाइन इस पॉइंट टेंजेंट पे खींच रहा हूँ, इसको P मान लीजिए, तो ये आप जानते हैं ये एंगल 90 होता है। यहाँ से भी एक यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, इसको Q मान लीजिए, ये भी एंगल 90 होगा। यहाँ से यहाँ ज्वाइन करेंगे ये भी 90 होगा, इसको R मान सकते हैं। यहाँ से यहाँ ज्वाइन करेंगे, ठीक है, ये भी 90 होगा, इसे मैं S मान रहा हूँ। आपको पता था कि एक ही पॉइंट से अगर दो टेंजेंट निकल रहे हैं तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल हो जाता है, है ना। मतलब आपको ये पता था, मैं वापस उस थ्योरम को रिकॉल कर रहा हूँ। अगर ये सर्कल है और इस सर्कल पे आपने अगर एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ किए हैं और ये अगर सेंटर ओ है इस तरीके से और बीच से कुछ इस तरीके से एक लाइन जा रही है, तो आपको पता था ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, है ना, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ठीक उसी प्रकार ये वाला एंगल इस वाले एंगल के भी इक्वल होता है। ठीक है, ये वाला एंगल भी इस वाले एंगल के इक्वल होता है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, ये और ये इक्वल होते हैं, ये और ये भी इक्वल होते हैं। ठीक, हमें क्या प्रूफ करना है, ये और ये अपोजिट साइड्स हैं, ये सेंटर पे एक एंगल बना रहे हैं, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बना रहे हैं। प्रूफ करना है ये वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम 180 है, हमें यही प्रूफ करना है। हमें क्या प्रूफ करना है, angle A O B plus angle D O C is equal to 180। मतलब मुझे दिखाना है ये बड़ा वाला एंगल, ये एंगल पूरा पूरा इस वाले एंगल के सप्लीमेंट्री है, मतलब इन दोनों का सम 180 है। तो मैंने वही लिखा angle A O B angle D O C is equal to 180। A O B मतलब ये वाला एंगल, डी ओ सी मतलब ये वाला एंगल, हमें दिखाना है कि ये 180 है। हमें यही चीज़ प्रूफ करनी है, याद रखिएगा। ठीक, वो आ जाएगा, उसकी चिंता ना करिए। पहले देखिए केस, आप इस वाले फिगर को नोटिस करिए, इस वाले फिगर को ध्यान से देखिए। इस वाले पॉइंट से एक टेंजेंट यहाँ, एक टेंजेंट यहाँ, और बीच में जो लाइन गई है वो सेंटर से होके जा रही है। तो जो अभी मैंने थ्योरम बताया उसके अनुसार ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, जैसे ये एंगल इसके इक्वल होगा उसी तरह ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। तो अगर मैं इस वाले एंगल को x समझूं तो ये भी x हो जाएगा। ठीक, सेम थ्योरम मैं इस वाले क्वाड्रिलेटरल में भी लगाऊंगा, है ना। इस पॉइंट सी से एक टेंजेंट ऊपर, एक टेंजेंट इधर गया है, बीच में जो लाइन जा रही है वो सेंटर से पास कर रही है। ठीक है, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ओके, तो मतलब अगर ये एंगल y है तो ये भी एंगल y होगा, सही बात है कि नहीं। ये एंगल y है तो ये भी एंगल क्या होगा, y होगा। ठीक, फिर देखिए इस B वाले पॉइंट को यहाँ से भी एक टेंजेंट इधर, एक टेंजेंट इधर निकल रहा है, बीच में जो लाइन जा रही है वो सेंटर से होके जा रही है। ठीक, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, तो मैं अगर इसको z समझूं तो ये भी z हो जाएगा। ठीक, और सेम केस यहाँ पे भी, ये एक टेंजेंट है, ये एक टेंजेंट है, तो ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। तो अगर इसको मैं W समझूं तो ये भी W हो जाएगा। ओके, तो देखिए आपको इतने सारे एंगल मिले, ये पूरा का पूरा एंगल का जो सम होगा वो 360 होगा। इन सारे एंगल को अगर आप जोड़ेंगे तो 360 आना चाहिए, यानी W plus W plus Z plus Z plus X plus X plus Y plus Y, ना, ये वाई वाई मैंने लिख दिया है, Y plus Y is equal to क्या होना चाहिए, 360। ठीक, W प्लस W क्या जाएगा, two W, Z plus Z two Z, X plus X two X, Y plus Y two Y is equal to three sixty. ठीक है, तो सब में टू कॉमन आ रहा है, टू कॉमन ले लेंगे तो W plus Z W plus Z plus X plus Y is equal to three sixty मिलेगा। टू से डिवाइड कर देंगे तो W plus Z plus X plus Y is equal to three sixty मिलेगा हमें, ठीक है। अब एक बात बहुत ध्यान से देखिएगा, आप इतने एंगल को नोटिस करिए, एंगल ए ओ बी को नोटिस करिए, ये वाले एंगल को, ठीक है। मैं लिख सकता हूँ एंगल ए ओ बी की वैल्यू, एंगल ए ओ बी क्या है, देखिए ए ओ बी ये डब्लू और जेड से मिलके बना है, तो मतलब angle A O B W plus Z है, सही बात है। एंगल ए ओ बी क्या है, डब्लू और जेड, यानी डब्लू प्लस जेड, ठीक। उसी तरह मैं अगर एंगल डी ओ सी की बात करूं, डी ओ सी मतलब ये डी, ये ओ, ये सी, यानी एक्स और वाई, ठीक। तो डी ओ सी जो है वो एक्स प्लस वाई है, मतलब डब्लू प्लस जेड के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, angle A O B, X plus Y के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डी ओ सी, ठीक है। यहाँ मैंने टू से डिवाइड नहीं किया है, थ्री सिक्सटी को टू से डिवाइड करेंगे तो वन एटी आएगा। अरे भाई ये टू आया था ना, तो ये टू जब उधर जाएगा तो थ्री सिक्सटी से टू डिवाइड कर देगा तो वन एटी आएगा। तो मैंने प्रूफ कर दिया ये वाला एंगल यानी एंगल ए ओ बी और एंगल डी ओ सी वन एटी के इक्वल है, प्रूफ आ गया। कई लोग इसमें कहेंगे आपने कुछ लिखवाया नहीं है, तो यकीन मानिए अगर आप इतना लिख देंगे ना बोर्ड में, फुल मार्क्स मिलेंगे आपको, ठीक है। अगर मैं आपको हर एक लाइन कैसे लिखना है वो सब बताऊंगा ना तो आप मेन कॉन्सेप्ट नहीं समझ पाएंगे, बात याद रखिएगा। ज़रूरी ये है कि आप मेन कॉन्सेप्ट समझें। ये टेंजेंट था, ये टेंजेंट था, तो ये एंगल ये एंगल इक्वल होंगे, ये एंगल ये एंगल इक्वल होंगे, इसी तरह ये भी और ये भी एंगल इक्वल होंगे। तो मैंने एक्स एक्स माना, वाई वाई माना, जेड जेड माना, डब्ल्यू डब्ल्यू माना, सबका सम थ्री सिक्सटी, टू कॉमन लिया, ये मिला। मैंने देखा डब्ल्यू प्लस जेड ही ए ओ बी है, एक्स प्लस वाई ही डी ओ सी है, तो डब्ल्यू प्लस जेड की जगह A O B, X plus Y की जगह D O C is equal to one eighty, काम हो गया। तेरह के तेरह क्वेश्चन मैंने सॉल्व करा दिए हैं। अगर आपको इनमें कोई डाउट आता है तो आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं या फिर आप मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आप अपने डाउट पर्सनली मुझसे पूछ पाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।